देखिए, जिस तरह से केसेस फैल रहे हैं, जिस तरह से इसका इन्फेक्टिविटी रेट बहुत ज़्यादा है, बहुत सारे लोग बीमार हो रहे हैं, लेकिन आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस की होगी कि इसकी सीवियरिटी उतनी ज़्यादा नहीं है। जो लक्षण आ रहे हैं वो सिंपली बुखार, खांसी, गले में दर्द, गले तक ये वायरस सीमित है, लंग्स तक नहीं जा रहा है या लंग्स को ये इफेक्ट नहीं कर रहा है, जिस तरीके से डेल्टा वायरस ने बुरी तरीके से लंग्स को इफेक्ट किया था और इसी वजह से बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत थी। बट omicron में ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं है। आप घर रहते हुए आइसोलेशन में ही अपने आप को ठीक कर सकते हैं, शायद बिना किसी दवाई के भी या सिंपली सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट के, बट हाँ, आपको डॉक्टर की देखरेख की ज़रूरत है। लेकिन इसका पॉजिटिव एस्पेक्ट क्या है? इसका दोस्तों पॉजिटिव एस्पेक्ट ये है कि आप लोग वैक्सीन ले रहे हैं। वैक्सीन क्यों लेते हैं? क्योंकि वैक्सीन लेने के बाद आपके अंदर एंटीबॉडीज़ बन जाते हैं जो इस बीमारी से लड़ते हैं, सो that आपको बाद में ये बीमारी नुकसान ना पहुंचाए। और वैक्सीन क्या होती है? वैक्सीन भी कहीं ना कहीं वायरस का ही एक रूप होती है, या तो बहुत ही हल्की मात्रा में या इतनी कम उसकी तेज़ी होती है वायरस की कि वो आपको इन्फेक्शन तो नहीं देगा, लेकिन आपके अंदर जाके इम्यूनिटी डेवलप कर देगा या एंटीबॉडीज़ पैदा कर देगा। कुछ आर एन एज दिए जाते हैं या कुछ इस तरह के जो वैक्सीन्स बना के हमारे अंदर डाले जाते हैं, वो भी एक तरह से वायरस का फॉर्म ही होता है। वो हल्की किस्म का एक वायरस होता है, कहीं पे कुछ डेड वायरस यूज़ किए जाते हैं, कहीं पे लाइव वायरस भी यूज़ किए जाते हैं। तो उसी तरीके से नेचर ने, कुदरत ने हमें omicron को एक वरदान के रूप में भेजा है। अगर हम ये बात कहें तो इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती है, क्योंकि ये हल्के किस्म का वायरस है और जिन जिन लोगों को omicron का इन्फेक्शन हो रहा है, डेफिनेटली उनके अंदर एंटीबॉडीज़ तो बनेंगे ही। तो मैं ये मान सकता हूँ और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि omicron कहीं ना कहीं आपके लिए वैक्सीन की बूस्टर डोज का भी काम कर रहा है। जिन लोगों को दो वैक्सीन लग चुके हैं, अगर उनको omicron हुआ है तो डेफिनेटली उनका जो एंटीबॉडीज़ का लेवल है वो बढ़ गया होगा और आगे आने वाली बीमारी अगर फिर से एक लहर आती है कोरोना वायरस की, तो आप ज़्यादा सेफ होंगे, आपके अंदर अच्छे एंटीबॉडीज़ होंगे। दूसरा, जिन लोगों ने वैक्सीन नहीं भी लिया था और जिनको पहले कभी इन्फेक्शन भी नहीं हुआ था या पहली बार ये इन्फेक्शन omicron हुआ है, तो ये मान के चलो कि आपको कोरोना की एक डोज लग चुकी है, कोरोना वैक्सीन की एक डोज लग चुकी है और आपके अंदर एंटीबॉडीज़ बन गए। ये आपको फिर से अगर इसी स्ट्रेन के या इससे मिलते जुलते स्ट्रेन्स के अगर आगे कभी इन्फेक्शंस होते हैं कोरोना वायरस के, तो आप अपने आप को बचा सकते हैं। और क्योंकि आपको अगर एक बार इन्फेक्शन हुआ है तो डेफिनेटली आपको तीस दिन तक वेट करना पड़ेगा अपनी अगली वैक्सीन की डोज लेने के लिए। मगर ये फैक्ट है कि आपके अंदर omicron virus जो है वो इम्यूनिटी बढ़ा रहा है, आपके अंदर एंटीबॉडीज़ पैदा कर रहा है, क्योंकि आपको नुकसान नहीं पहुंचा रहा है बीमारी होने के बाद भी। जैसे सर्दी ज़ुकाम होता है उसी तरीके से सिर्फ इसके सिम्टम्स आ रहे हैं। अब हम उस स्टेज में आ गए कि जितना ज़्यादा ये वायरस फैलेगा या फैल रहा है, उससे कहीं ना कहीं हमें फ़ायदा होने वाला है, हमारी सोसाइटी को और हमारे समाज को, क्योंकि इससे एक हर्ड इम्यूनिटी डेवलप होगी। हर्ड इम्यूनिटी एक नेचुरल इम्यूनिटी कहलाती है जो बॉडी खुद से जनरेट कर लेती है किसी भी वायरस के हमले के बाद। तो अगर बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन में इन्फेक्शन होने के बाद इम्यूनिटी डेवलप हो जाएगी तो इसको हम हर्ड इम्यूनिटी कहेंगे और इससे फिर हम आप इस बीमारी के फर्दर स्प्रेड को भी रोक सकते हैं। जितने ज़्यादा लोग इम्यून होंगे, जितने ज़्यादा लोगों के अंदर एंटीबॉडीज़ होंगे, तो ये बीमारी लिमिट हो जाएगी वहीं तक, वो आगे नहीं बढ़ेगी और इस तरीके से ये बीमारी शायद हम इसको पूरी तरह से कंट्रोल भी कर पाएँ। तो नेचर ने हमें ये बीमारी दी थी और नेचर ने ही हमें इसका अब एक नया रूप दे दिया है जो वरदान के रूप में साबित होगा। आप इस बात को नोट करके रख सकते हैं। तो जो बहुत सारे निगेटिव खबरें थीं उसमें इस अच्छी खबर को भी आपको लोगों तक पहुंचाने की ज़रूरत है, क्योंकि जब किसी को एक बार कोरोना वायरस या omicron का इन्फेक्शन होता है तो वो कहीं ना कहीं उसके दिमाग में, जहन में बहुत सारी बातें चलने लगती हैं कि कहीं मुझे ये नहीं हो जाए, वो नहीं हो जाए। तो उन लोगों को ये वीडियो शेयर करें। तो ऐसे लोगों को इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें जिनको अभी रिसेंटली इन्फेक्शन हुआ है, सो that वो घबराए नहीं और एक पॉजिटिव एस्पेक्ट से इस बीमारी को देखें या समझें। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।